अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज जी फाइब के साथ बिलकुल फ्री जब मेरा परिवार तुम्हें कड़वी बाते सुना रहा था मैं तुम्हारे साथ तब भी नहीं था I'm sorry चानने दो रिशी तुम कभी मुझे और मेरी भाबनाओं को समझ ही नहीं भाएद कभी नहीं बात उसना मैं संच्में नहीं समझ पारा हुँ तुम क्या कह रही हूं यहीת तो कह रही हूँ कि तुम नहीं समझभाएं और नहीं कभी समझपाऊँ लक्ष्मी लक्ष्मी मिलस्ग मिलस्ग फृष पिटा क्या क्या, अच्छा, क्या हुआ है? मॉम, लीले मॉम ने लक्ष्मी को बोला है कि वो रोहन के आस पास भी नहीं रहेगी, उससे दूर रहेगी. अच्छा बहुत अच्छी बात है ना? अच्छा बहुत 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 जादा दिया, बहुत जादा इंपोर्टंस मिलने लगी है रोहन से. आज भी मुल रहे है. उसकी इंपोर्टंस कम नहीं हुए. सर पर चडा लिया सबने उसे. अरे तो कोई बात नहीं ना? अब नीलम ने रोक लगा दिये ना? अब तुम तुम तेखना. रोहन लक्षमी को इंपोर्टंस देनी कम कर देगा. यह सच है कि नीलम मॉम ने लक्षमी को बोला था कि वो रोहन के आसपास भी नहींगी. उससे दूर रहेंगी. उससे देखेगी भी नहीं. लेकिने पारू. पारू ने नीलम मॉम को बदल दिया. अब नीला मौम ने खुद कहा है लक्षमी को कि वो रोहन के पास जा सकती है उसे खुद पॉर्मेशन दिया उसके आसपास रहने की क्या? हाँ तो फिर अब तुम क्या करोगी? यह कहीं मैं तब से सोच रहे हूँ कि मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ ऐसा जिससे सब कुछ ठीक हो जाए सब कुछ वापस पहले जासा हुजा, सब कुछ नॉबल हो जाए यहीं सोच रही हूँ मैं तब से कितने वार करें हूँ लक्षमी लेकिन कुछ असारी नहीं हो रहे मैंने बहुत सोच आप और तब मैंने रिलाइस किया कि मेरी असली प्रोप्टम तो वह पारू है वह पारू वसी पारू की वज़े से आज रिशी और लक्षमी एक है वही पारू है जिसने निलम मॉमकाश वाश्फेस्दा बतला निलम मॉम को बतला उस पारो ने यहां तक कि वहीं पारो उसी पारो की बज़े से आज लक्षमी इस खार में भी है और इतना ही नहीं हाज अगर अगर वेरा बेटा रक्षमी के करीव है तो उपे उस पारो की बज़े से तो माम हम मुझे पारो परवार करना होगा मतलब कि मेरी सारी प्राव्व्रम के चड़ वो पारो है मलिश्का नहीं मत सोचो ऐसा कुछ कुछ भी गुरा नहीं सोचोगी तो नहीं मॉम अब बहुत ने रोगई है अब मुझे कोई नहीं रोग सकती है खूझ भी नहीं मलिश्का सी फाइव एप डाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड बिल्कुल फ्री